दोस्तों नमस्कार स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने यूटूब चैनल लागियाज लर्निंग अटापर आज की इस कलास में हम बात करेंगे जोन गाल स्वर्थी की जी हाँ जोन गाल स्वर्थी अगर आप UPTGT PGT की तैयारी कर रहे हैं तो ये टॉपिक आपके लिए बहुत उपयोगी होने वाला है तो इस सीरीज में हम अब भी हमने स्टार्ट किया है जोन गाल स्वर्थी जोन गाल स्वर्थी से रिलेटेड इनके जो रचनाए हैं इन से रिलेटेड बहुत सारे कोशन अपन यहाँ पर करने वाले है आज की इस क्लास में हम 10 कोशन करेंगे और इसके बाद हम जोन गाल स्वर्थी पर एक पूरी सीरीज चलाएंगे उसके बाद जोन मिल्टन, विलियम वर्ड्सवर्थ और उसके बाद विलियम शेक्षपियर के बारे में इन सभी writers और points के बारे में हम जो UPTGT-PGT में आते हैं इन चारों से related questions उन सभी questions को अब तक कितने भी questions UPTGT-PGT में पूछे गए हैं उन सभी questions को भी समावाइस करेंगे लेकिन अपने easy to difficult चलेंगे पहले start करेंगे जोन गालसवर्थी को और ये इसकी series first है या video first कह सकते हो आप और इनके बहुत सारे वीडियो बनेंगे उसके बाद जोन मिल्टन के बनेंगे उसके बाद जोन आपका विलियम विट्सवर्थ के बनेंगे और फिर विलियम शक्षपियर के तो इस video में सिरफ question answer की बात होगी question answer के बात हमसे पूरे जोन गालसवर्थी को आपको मैं समझाओंगा तो दोस्तों यहाँ पर हमारा first question है कि जोन गालसवर्थी वाजबोर ने जोन गालसवर्थी का जनम कब हुआ था तो 15th of August 1867 क को हुआ था या 14th August 1867 को हुआ था या 16th August 1867 को हुआ था या 20th August 1967 में हुआ था तो बताना है कि जोन गालसवर्थी का जनम कब हुआ था आज की इस class में तो खटाबट मैं ही आपको अंसर बताऊंगा नेकिन next class इसका video number second जो बनेगा वहांसे मैं आप से comment जाऊंगा तो अभी मैं इस question का उत्तर बता देता हूं जो कि हमारा question number first है इसका answer है दोस्तों second कि जोन गालसवर्थी का जनम 14 अगस्त 1867 में हुआ था next question है हमारा question number second कि जोन गालसवर्थी वास डाइड जोन गालसवर्थी की death कब हुई थी दोस्तों ये question पूछा जा रहा है क्या 31 जनमरी 1933 को हुई थी या 14 अगस्त 1933 को हुई थी या 15 अगस्त 1945 को हुई थी या 20 अगस्त 1947 को हुई इसका correct answer है दोस्तों A 31 जनमरी 1933 में इनकी death हो लिए और इन्होंने four side saga लिखी थी इसके लिए इनको ये नोबल प्रुसकार मिला था 1932 का सहित्य का आगे question number four देखेंगे न आप ये इसी से related है जोन गाल्सवर्थी वोज यहां पर नहीं है आगे है ये रहा question number fifth है when was जोन गाल्सवर्थी received noble prize in literature सहित्य के लिए नोबल प्रुसकार कब मिला था दोस्तों इनको 1932 में noble प्रुसकार मिला था और 1933 में इनकी death हो गए थी तो ये जोन गाल्सवर्थी को noble प्रुसकार किस के लिए मिला था लिटरिचर के लिए मिला था कौन सी करती थी four side सागा इन्होंने लिखी थी एक महा काविय था इनका इसके लिए इनको 1932 में noble प्रुसकार मिला था फिर तीसरा कोशन है हमारा कि जोन गाल्सवर्थी spouse name इनकी पत्नी का नाम क्या था इनकी पत्नी का नाम था रुडॉल्फ सोस्टर तो इनका इनके साथ affair था अपने कजन की वाइफ के साथ और बाद में इन्होंने डिवोर्स किया था अपने हस्बंड से और जोन गाल्सवर्थी से साइब शादी की थी तो यह इनकी वाइफ है इनका नाम आर्थर था इससे रिलेटिड भी आके कोशन आएगा यह लिलियन सोस्टर और मेबल रिनोल्ड इनकी सिश्ट्र थी यह भी सिश्ट्र थी जोन गाल्सवर्थी की और ये भी सिश्ट्र थी अगला question है कि John Galsworthy was a century English novelist, poet and playwright कि John Galsworthy जो थे न, वो किस स्थापती से संबन दित थे, एक English novelist थे, poet थे, playwright थे किस स्थापती के थे, क्या वो 19 वी स्थापती के थे, या 20 वी स्htापती के थे, या 18 वी स्थापती के तो दोस्तों अंसर है 20 में स्थापती के 20th century से related ये point माने जाते है अगला question है कि जोन गाल्सवर्थी फादर मोज जोन गाल्सवर्थी के फादर क्या थे क्या वो एक डॉक्टर थे क्या वो एक point थे या solister थे या singer थे दोस्तों इनके पिताजी एक lawyer थे इनके पिताजी एक वकील थे जिनको solister भी का जाता है तो यहाँ पर इनका answer होगा C next question है इनके son का नाम क्या था अगर हम इसको देखें कि इनके son का नाम क्या था यहाँ तक हमने question कर लिए तो इनका जो son था उसका नाम था Rudolph Soster और ये अड़ा पिरेसन का ही पुत्र था और इनोंने इसको अडेप्ट किया था अग्छुली इनके cousin का पुत्र था और इनोंने अपनी cousin के वाईव से ही शादी की थी जोन गाल्सवर्थी ने तो ये पुत्र उनके साथ ही इनके पास आया था तो इसलिए इन्होंने पादमीन को एड़ोप्ट किया था उनको गोद लिया था ये कह सकते हैं उपने तो ये इस सन का नाम रुडॉर्फ सोस्टर था रोबर्ट रसकेन या जोन ये गलत नाम है कालपनीक नाम है ये नहीं थे फादर का नाम क्या था तो जोन गालसवर्थी के फादर का नाम भी दोस्तों जोन गालसवर्थी ही था पिता पुत्र का एक नाम था इनका नाम भी जोन गालसवर्थी था और इनके पिता का नाम भी जोन गालसवर्थी था ओके, व रोट दा अफिशल बाइयोग्राफि औ जण्ट लगालसवर ओक दोस्तों उस्टी ग। यो लियोन शैचलिट ने लखे थी लेकिन इसकाम में इनका साथ दिया था दा गालसवर्थी ने जो कि एडा देख कज़न थी ऀए तो अर्थर गालसवर्थी ये इनके कज़न थे जिनकी पतनी थी एडा पियर्सन जिससे इननोंने जोन गालसवर्थी ने शादी की थी और इनी आर्थर का ही पुत्र था कौन रुडॉल्फ सॉस्टर जिसको बाद में जोन गाल्सवर्थी ने गोध लिया था दोस्तो ये पार्ट फस्ट था अगर आप UPTGT की तियारी कर रहे हैं तो मैं आपको ये चारों जो हैं इंग्लिश लिटरेचर के महान विक्ती, जोन गाल्सवर्थी जोन मिल्टन, विलियम शेक्षपिर और वर्ट्सवर्थ इन सब के बारे में कोश्चन के माध्यम से इनके पूरी जीवनी इनकी सभी किताबों के इनके सभी केरेक्टर्स की हम लोग बात करेंगे तो आज की इस किलास में हमने सिर्फ दस कोश्चन किये हैं जोन गाल्सवर्थी से रिलेटेट पहले इन सभी पॉइट के संबन्ध में इनके जीवन से संबन्धी कोश्चन होंगे फिर इनकी कौन-कौन सी कृतियां थी इनके कौन-कौन से नौवल थे और novel से related मैं पहले बता दूँगा कि ये novel का नाम है और इस novel से related ये question है हमारे वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं आगले वीडियो में फिर आपसे मिलते हैं नमस्कार